Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Rama kaushal, देखिए आज आपके सामने दोबारा से एक टॉप के साथ आई हूँ। ये जो top design है मैंने पहले भी अपने चैनल पर डाला हुआ है, लेकिन मेरे कई सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था कि उन्हें गले का डिज़ाइन ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये गला मैंने कैसे बनाया है। ठीक है, तो कईयों ने गले की डिमांड की है, तो कईयों ने स्टार्टिंग से पूछा है कि मैंने ये स्टार्टिंग से कैसे बनाया है। तो वैसे तो उस वीडियो में मैंने पूरा आपको डिटेल में बता दिया था, लेकिन मुझे लगता है आप लोगों को अच्छी तरह समझ नहीं आया, तो मैं दोबारा से इसको स्टार्टिंग से आपको बताऊंगी मैंने ये कैसे बनाया है। ये जो टॉप है ये 2-3 साल के बच्चे को बिल्कुल ठीक बैठेगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा छोटा बना के दिखाऊंगी। मैं 1 से 2 साल के बच्चे के लिए, लड़की के लिए ये टॉप बनाऊंगी। ठीक है, तो देखिए स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पर इसमें 120 घर डाले हैं। अगर आपका बच्चा छोटा है, 1-2 साल का है तो 120 या 3 साल का भी है तो 120 आप इसमें नीचे डालिए। अगर 4-5 साल का बच्चा है तो 130 घर जो है आप इसमें नीचे फ्रिल पे डालिए। ठीक है, अगर आप 140 डालेंगे तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और बाकी आप डिज़ाइन पे देखिए, ये जो डिज़ाइन है फ्रेंड्स हमारा यहाँ लास्ट में, ये देखिए यहाँ लास्ट में हमारा ये सीधा एक फंदा आना चाहिए। हमने ये पूरा डिज़ाइन डाल दिया और उसके बाद लास्ट में एक फंदा सीधा आना चाहिए हमारा। तो आप अपना डिज़ाइन काउंट कर लीजिए। ये जो डिज़ाइन है मैंने ये 8 बार रिपीट किया है। ठीक है, तो यहाँ पर भी मेरा एक घर सीधा और लास्ट में भी मेरा एक घर सीधा, इसमें मैंने इस तरह से 120 घर मेरे इसमें डले हुए हैं। ठीक है, उस साइड से भी हमारा एक सीधा और इस साइड से भी हमारा एक सीधा आएगा। तो ये यहाँ पर जो हम सिलाई करेंगे वो काफ़ी अच्छी सफाई से आएगी। ठीक है, तो देखिए ये तो मैंने पिंक कलर में और वाइट कलर में बनाया है, लेकिन मैं अब आपको स्काई ब्लू कलर और वाइट कलर, इन दो कलर के कॉम्बिनेशन में बना के बताऊंगी। ठीक है, तो ये जो वूल है मैंने 300 ग्राम ली हुई है। ये जो वूल है फ्रेंड्स ये वर्धमान की वूल है। देखिए ये वाली, इस पर टैग जो है वर्धमान निटिंग यार्न लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसमें मैं आपको ये टॉप जो है वो बना के दिखाऊंगी। तो सबसे पहले तो आप इसमें स्टार्टिंग से देखिए यहाँ पर ये मोती कुंडे डालिए। आपको मोती कुंडे के लिए जो धागा है वो आपने ट्रिपल फोल्ड लेना है। ये देखिए इतना धागा मैंने 120 स्टिचेस के लिए ये ले लिया है। अगर आपका धागा इसमें लास्ट में बचता भी है तो कुछ आ, कोई बात नहीं, आप उससे सिलाई कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। ठीक है, तो स्टार्टिंग से देखिए हम इसको कैसे बनाएंगे।
पहले आप स्टार्टिंग में यहाँ एक नॉट डाल लीजिए ऐसे, और यहाँ पर ये देखिए इस तरह से आप अपने मोती कुंडे डाल दीजिए। मेरा मोती कुंडे का वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है, तो वहाँ से जाकर आप ये स्टिचेस जो है वो सीख सकते हैं मैंने कैसे डाले हैं। तो चलिए मैं अपने 120 स्टिच जो है वो इसमें डालती हूँ। तो देखिए ये 120 घर जो है वो मैंने डाल दिए हैं। अब आते हैं हम इसकी रॉन्ग साइड पे। अब रॉन्ग साइड पे ये सिलाई जो है हमने पूरी उल्टी बनानी है। तो देखिए इसमें मैंने अपनी सिलाई जो है वो कंप्लीट कर ली है, ठीक है। तो दोबारा से मैं आपको बता देती हूँ। पहले मैंने यहाँ पर आ, मोती कुंडे डाले हैं पहली सिलाई में, दूसरी सिलाई मेरी उल्टी आई है, ठीक है। तीसरी सिलाई मैंने सीधी बनाई है और चौथी सिलाई मेरी उल्टी आई है। अब आते हैं हम इसकी पांचवी सिलाई पर, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए पांचवी सिलाई पर हम इसमें अपना डिज़ाइन डालेंगे। तो डिज़ाइन जो है ये देखिए, पहला एक घर हमने ऐसे ही उतारा, उसके बाद यहाँ पर ये देखिए ये तीन स्टिचेस को थोड़ा सा हमने यहाँ पर हल्का करना है, थोड़ा लूज करना है इनको। और यहाँ पर देखिए ये ये देखिए ये तीन का एक, ठीक है। फिर धागा आगे किया और फिर ये दो घर इनको भी थोड़ा हल्का सा लूज किया और इस साइड से दो का एक, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ किया और उसके बाद ये एक, फिर धागा अपनी तरफ किया, फिर ये दो, जो एक एक घर हैं वो हमने दो बार बनाने हैं, ठीक है। फिर धागा आगे किया और अब देखिए ये जो तीसरा है ये भी हमने एक बनाना है, लेकिन हमने ये पीछे से बनाना है ऐसे। फिर धागा अपनी साइड किया और ये दो घर ये हल्के से लूज किए और ये भी हमने पीछे से दो का एक, ये देखिए ऐसे। फिर धागा अपनी साइड और ये अब तीन जो हमारे ये तीन स्टिच है इनको हल्के से लूज किए ऐसे, ये देखिए ऐसे, और ये तीन का एक। ये जो हमारा डिज़ाइन है फ्रेंड्स ये तेरह घर का डिज़ाइन है।
ठीक है? और उसके बाद दो घर सीधे, एक और दो। अब दोबारा से देखिए, यहाँ स्टार्टिंग में हमने एक घर सीधा रखा था जो हमारा यहाँ पर एस स्टिच है, और उसके बाद तेरह घर का हमने यहाँ पर डिज़ाइन डाला है। और उसके बाद यहाँ पर दो घर सीधे रखे हैं। अब देखिए ये आपके ऊपर डिपेंड है, आप यहाँ पर दो घर सीधे रखिए, आप यहाँ पर एक घर सीधा रखिए, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर जो है वो दो घर सीधे रखे हैं। अब दोबारा हमने ये डिज़ाइन स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हमने ये तीन स्टिच है ये हल्के से ढीले करने हैं, और ये ये देखिए यहाँ पर तीन का एक, ठीक है। यहाँ हमने कोई जाली नहीं अभी स्टार्टिंग में डालनी है। उसके बाद धागा अपनी साइड, ये थोड़े दो घर लूज किए, ये दो का एक, फिर धागा अपनी साइड और ये एक, फिर धागा अपनी साइड, दो, धागा अपनी साइड, और जो तीसरा है ये हमने पीछे से एक घर सीधा बुनना है ऐसे, फिर धागा अपनी साइड, और ये देखिए दो घर, ये दो का एक, फिर धागा अपनी साइड, और ये तीन घर, ये देखिए तीन घर, तीन का एक, ये देखिए ऐसे। बहुत आसान डिज़ाइन है फ्रेंड, जब आप इसे बनाएंगे तो इसके ऊपर आपका हाथ बैठ जाएगा, ठीक है। अब दोबारा से देखिए दो सीधे, एक दो। अब पूरा जो मेरा डिज़ाइन है ये ऐसे ही रिपीट होगा, ठीक है। पहले हमने तीन का एक, फिर दो का एक, फिर तीन बार एक एक, उसके बाद दो का एक और फिर तीन का एक, ठीक है। इस तरह से अपना ये डिज़ाइन बनाना है। तो मैं पूरा डिज़ाइन जो है, पूरी सिलाई अपने इसी डिज़ाइन से बना लेती हूँ। तो देखिए ये मैंने डिज़ाइन पूरा इस सिलाई में डाल दिया है और लास्ट में एक है मेरा सीधा, ठीक है। ये देखिए हमारा यहाँ पर भी एक घर सीधा आ गया और यहाँ पर भी एक घर सीधा आ गया, उसके साथ हमारा यहाँ पर डिज़ाइन आ गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरह से हमने ये डिज़ाइन अपना कंप्लीट करना है। अब आते हैं हम इसकी रॉन्ग साइड पर। तो जिसकी रॉन्ग साइड है वो पूरी उल्टी बनेगी। तो देखिए ये सिलाई भी मैंने उल्टी कंप्लीट कर ली है और मेरा जो डिज़ाइन है वो यहाँ के कंप्लीट हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैंने आपको इसमें बताया था कि मैंने इसमें 120 घर डाले हैं, लेकिन मेरा इसमें एक घर एक्स्ट्रा है, तो ये 121 घर है। तो ये जो डिज़ाइन है मेरा आठ बार मैंने इसको रिपीट किया हुआ है। तो इसके बाद दोबारा से देखिए यहाँ पर आप एक सीधी उल्टी सिलाई बनाइए और उसके ऊपर आप ये डिज़ाइन डालिए, ठीक है। तो इसके ऊपर सीधी उल्टी दो और फिर डिज़ाइन की दो चार, चार सिलाइयाँ इसके ऊपर दोबारा से डिज़ाइन की आएंगी बनके। ये देखिए यहाँ पर इस तरह से मेरा ये डिज़ाइन बना है।
ये देखिए ऐसे। और ये जो डिज़ाइन देखिए मैंने कितनी बार बनाया है यहाँ पर, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ बार मैंने अपना डिज़ाइन ये जो है रिपीट किया हुआ है। ठीक है, ये इस तरह से भी आठ बार डाला हुआ है और इस तरह से ये डिज़ाइन जो है मेरा आठ बार रिपीट हुआ हुआ है। ये देखिए यहाँ पर। ठीक है, इसके बाद भी यहाँ पर मैंने एक जो है आठ बार रिपीट करने के बाद फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर इसमें एक उल्टी सिलाई निकाली हुई है। ठीक है, और इसके बाद हम अब इसमें अपने जो स्टिच हैं वो कम करेंगे। तो ये एक दो साल के बच्चे के लिए है तो सेवेंटी स्टिचेस हमारे बहुत हैं। तो मैं यहाँ पर इसको अब जो है अपने घर को यहाँ पर कम करूँगी। तो इसके बाद हम यहाँ पर वाइट धागा अपना लगाएँगे। तो अब ये देखिए आप, मैं इसको कैसे कम करूँगी। तो देखिए फ्रेंड, पहला घर मैंने ऐसे ही बनाया। अब ये जो दो घर हैं इनके हम दो के एक ऐसे, ठीक है, एक स्टिच बुना और दूसरे में दो का एक। इस धागे को साथ ले जाइए ताकि ये धागा हमारा निकले ना। ठीक है, ये देखिए एक घर सीधा और उसके बाद ये जो दो घर हैं इनको थोड़ा सा लूज किया और दो का एक, ये देखिए ऐसे। ठीक है, ये एक घर बनाया और ये दो का एक। इस तरह से हमने अपने जो स्टिच हैं ये सारे कम करने हैं। ये हमारी नीचे फ्रिल आ गई और उसके बाद अब हमने यहाँ पर अपने स्टिच जो है वो कम करने हैं इसमें। ठीक है, तो इस तरह से आप ये पूरी सिलाई अपनी कंप्लीट कर लीजिए। देखिए ऐसे, और उसके बाद ये दो का एक ऐसे। तो देखिए मैंने स्टिचेस कम किए हैं तो मेरे यहाँ पर 81 स्टिचेस जो हैं ये इसमें बचते हैं। अभी दोबारा से मैंने इसमें स्टिचेस कम करने हैं और कम करने के बाद मैं इसमें 73 स्टिचेस रखूँगी। ठीक है, तो देखिए अब इसकी हमने रॉन्ग साइड बनानी है। अब यहाँ से मैंने ये देखिए अपना ये डिज़ाइन जो है वो स्टार्ट कर देना है। ये तीन सीधे और एक उल्टा है।
ठीक है, तो उल्टी सिलाई में ये हमारे तीन उल्टे और एक सीधा आएगा। तो स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पर देखिए अपने दो, एक और दो, ये दो उल्टे बनाने हैं यहाँ स्टार्टिंग में और एक घर सीधा। ठीक है, उसके बाद धागा अपनी साइड किया और तीन घर, एक, दो और ये यहाँ पर एक घर हमने ये ऐसे करके कम कर दिया, तीन। ठीक है, उसके बाद फिर एक घर सीधा, उसके बाद धागा अपनी साइड और एक, दो, तीन, तीन घर उल्टे, फिर धागा पीछे किया, एक घर सीधा और एक, दो और ये दो का फिर यहाँ पर एक। तो इस तरह से आपने ये स्टिचेस जो हैं अपने कम करने हैं ताकि हमारे 73 स्टिचेस जो हैं वो यहाँ पर आ जाए। ठीक है, तो देखिए स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पर दो स्टिच उल्टे रखे थे, तो हमारे यहाँ लास्ट में भी दो स्टिच उल्टे आने चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरे ये 73 स्टिचेस जो है वो पूरे हो गए हैं। ठीक है, तो अब हम दोबारा यहाँ से अपने ये स्टार्ट करते हैं, डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन तो क्या, तीन उल, तीन सीधे और एक उल्टा। ठीक है, ये दो हमारे स्टार्टिंग में सीधे और ये एक उल्टा। ठीक है, फिर एक, दो, तीन, तीन सीधे एक उल्टा, तीन सीधे और एक उल्टा। इसी तरह से हमने ये सिलाई अपनी कंप्लीट करनी है। अब आती है इसकी रॉन्ग साइड। तो देखिए रॉन्ग साइड में दिख रहा है जो स्टिच हमारे उल्टे हैं वो उल्टे बनेंगे और जो सीधे हैं वो सीधे बनेंगे। तो इस तरह फ्रेंड्स आप इसको यहाँ से लेकर शोल्डर कटिंग तक नौ इंच बना लीजिए। ठीक है, तो इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि मैंने इसके बाद कैसे बनाया है। तो अभी तो मुझे ये दोनों पल्ले अपने वो बनाने हैं, उसके बाद दोनों बाजुएं बनानी हैं और उसके बाद जाके आपका गला बनेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।